नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं। Jharkhand में साठ चालीस के विरोध में आज निकाला जाएगा मशाल जुलूस। Jharkhand नियोजन नीति साठ चालीस के विरोध में आज 18 अप्रैल को पूरे Jharkhand के जिला और प्रखंड मुख्यालय में मशाल जुलूस निकाला जाएगा। Ranchi में जयपाल सिंह स्टेडियम के समक्ष एकत्रित होकर छात्र शाम पाँच बजे अलवर्ट एका चौक तक मशाल जुलूस निकालेंगे। वहीं उन्नीस अप्रैल को सुबह से सड़क पर उतरकर Jharkhand बंद कराया जाएगा। आकस्मिक सेवा को इस बंदी से मुक्त रखा गया है। बता दें कि Jharkhand नियोजन नीति साठ चालीस के विरोध में छात्र संगठनों का बहत्तर घंटे का आंदोलन सोमवार से ही शुरू हो गया है। बड़ी संख्या में छात्र व छात्राएं सीएम आवास घेरने पहुंचे थे। वे लोग कांके रोड राम के मंदिर के पास बैरिकेडिंग पार करने का प्रयास करने लगे। उन्हें रोकने के लिए पुलिस को लाठीचार्ज करना पड़ा था। इसमें कई छात्रों के सिर फूट गए थे, कई के पीठ व पैर में चोट लगे थे। वहीं सड़क पर पुलिस और छात्राओं के बीच नोकाझोंकी देखी गई। पुलिस के बल प्रयोग करने के बाद छात्र पीछे हटे। जैक बोर्ड ग्यारहवीं की परीक्षा स्थगित। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल ने जैक बोर्ड की उन्नीस अप्रैल को दोनों पालियों में होने वाली ग्यारहवीं की परीक्षा स्थगित कर दी है। बोर्ड के अनुसार अपरिहार्य कारणों से यह फैसला लिया गया है। यह परीक्षा अब बीस अप्रैल को ली जाएगी। मालूम हो कि Jharkhand एकेडमिक काउंसिल मैट्रिक और इंटर की परीक्षा के बाद आठवीं, नौवीं और ग्यारहवीं की बोर्ड परीक्षा करा रहा है। इसमें आठवीं और नौवीं की बोर्ड परीक्षा संपन्न करा ली गई है। वहीं ग्यारहवीं की परीक्षा अभी भी जारी है। इस बीच बोर्ड ने उन्नीस अप्रैल को होने वाली परीक्षा को स्थगित कर दिया है। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल ने 17 अप्रैल 2023 को एक नोटिस जारी किया है, जिसमें सभी स्कूल के प्रधानाध्यापकों, विद्यार्थियों और अभिभावकों को बताया है कि उन्नीस अप्रैल को दोनों पालियां में होने वाली ग्यारहवीं की परीक्षा स्थगित कर दी गई है। Jharkhand को सौगात देने पीएम मोदी आएंगे Ranchi. Jharkhand को वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन के लिए ज़्यादा प्रतीक्षा करने की जरूरत नहीं है। बता दें कि जल्द ही Jharkhand को वंदे भारत की सौगात मिलेगी। मीडिया सूत्रों की माने तो Ranchi से पटना के लिए जाने वाली वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन की शुरुआत अप्रैल महीने के आखिरी सप्ताह में हो सकती है। कुछ मीडिया एजेंसी का कहना है कि संभवतः 25 अप्रैल को वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन का Jharkhand में शुभारंभ होगा। ऐसे में लोगों के मन में एक और उत्सुकता है कि क्या पीएम मोदी वंदे भारत की सौगात देने खुद Ranchi आएंगे। यह सवाल इसलिए भी खड़े हो रहे हैं क्योंकि अधिकतर राज्यों में वंदे भारत एक्सप्रेस की सौगात देने के लिए पीएम मोदी खुद उस राज्य का दौरा कर चुके हैं और वह कर रहे हैं। हालांकि कई राज्यों में पीएम मोदी ने वर्चुअल ही वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन का उद्घाटन किया है, लेकिन बड़ी बात यह है कि राज्य के खाते में भी अब वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन आने वाली है।
जगरनाथ महतो के श्राद्ध क्रम में जाएंगे सीएम Hemant. Jharkhand के मंत्री रहे दिवंगत जगरनाथ महतो के द्वादश श्राद्ध क्रम में कम से कम पचास हजार लोग के शामिल होने की संभावना है। श्राद्ध क्रम में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन, कैबिनेट मंत्री और विधायक पहुंचेंगे। मुख्यमंत्री हवाई मार्ग से स्वर्गीय जगन्नाथ महतो के गांव जाएंगे। इसके लिए सिमरा कुल्ही में हेलीपैड बनाया गया है। बता दें, श्राद्ध क्रम में भारी संख्या में लोगों के शामिल होने की संभावना के बीच सुरक्षा व्यवस्था चाक चौबंद की गई है। Jharkhand के स्कूली शिक्षा एवं स्वच्छता तथा मद्य निषेध विभाग के मंत्री रहे जगन्नाथ महतो का 6 अप्रैल को चेन्नई में इलाज के दौरान निधन हो गया था। वहीं 7 अप्रैल को उनका अंतिम संस्कार उनके पैतृक गांव अलार्गो में किया गया है। सीएम Hemant ने अतीक अहमद हत्याकांड पर उठाए सवाल। सीएम हेमंत सोरेन ने पुलिस कस्टडी में गैंगस्टर अतीक अहमद की हत्या पर सवाल उठाया। उन्होंने कहा है कि देश में मैनेज कर चलाया जा रहा है। सीएम ने कहा है कि हर अपराध के लिए कानून में सजा का प्रावधान है, उन्हें उसी हिसाब से सजा मिलनी चाहिए। बता दें, उत्तर प्रदेश में पुलिस कस्टडी में गैंगस्टर अतीक अहमद और उनके भाई अशरफ की गोली मारकर हत्या कर दी गई। जब अतीक की हत्या की गई उस वक्त उनके साथ कई पुलिस वाले भी थे। इस हत्या पर Jharkhand के सीएम हेमंत सोरेन ने बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि चीज़ों को मैनेज कर देश नहीं चलाया जा सकता और मैनेज कर देश को विश्व गुरु नहीं बनाया जा सकता। उन्होंने कहा है कि इस हत्याकांड ने कई सवाल खड़े किए हैं। Jharkhand में कोरोना के 43 नए मरीज, एक्टिव केस की संख्या एक सौ संतानवे। Jharkhand में कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या में लगातार इजाफा हो रहा है। बीते 24 घंटे में राज्य भर में 43 नए मरीज मिले हैं। वहीं Ranchi में 9 संक्रमित मरीज मिले हैं। इसी के साथ Ranchi में संक्रमित मरीज का आंकड़ा बढ़कर उनहत्तर पार हो गया है। बता दें, राज्य भर में संक्रमित मरीजों की संख्या एक सौ संतानवे हो गई है। हालांकि 28 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। बोकारो में 3, देवघर में 16, पूर्वी सिंहभूम में 44, गढ़वा में 4, गिरिडीह में 5, गोड्डा में 1, गुमला में 10, हजारीबाग में 7, खूंटी में 2, कोडरमा में 6, लातेहार में 6, लोहरदगा में 5, पाकुड़ में 2, पलामू में 3, रामगढ़ में 6, Ranchi में 69 और पश्चिमी सिंहभूम में सक्रिय मरीज की संख्या 5 है। त्रिकुट रोपवे हादसा में एचसी ने सरकार से मांगा काउंटर एफिडेविट। त्रिकुट रोपवे हादसे पर लिए गए स्वतः संज्ञान से जनहित याचिका पर तब्दील मामले की सुनवाई Jharkhand हाईकोर्ट में हुई। सुनवाई के दौरान राज्य सरकार की ओर से जवाब दाखिल करने के लिए समय देने का आग्रह किया गया, जिसके बाद अदालत ने इस मामले की अगली सुनवाई 16 मई मुकर्रर कर दी है। कोर्ट ने सरकार को 16 मई तक शपथ पत्र दाखिल करने का निर्देश दिया है। बता दें, सुनवाई के दौरान कोर्ट में राज्य सरकार की ओर से अधिवक्ता पीयूष चित्रेश ने पक्ष रखा। वहीं हाई कोर्ट द्वारा नियुक्त अमेकस क्यूरी नामक वैभव की अदालत में मौजूद रहे। Jharkhand हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्र की अध्यक्षता वाली खंडपीठ ने मामले की सुनवाई की है।
नियोजन नीति के खिलाफ 19 अप्रैल को बंद का आह्वान। साहेबगंज महाविद्यालय आदिवासी कल्याण छात्रावास ने नई नियोजन नीति साठ चालीस के विरोध में 19 अप्रैल को एक दिवसीय Jharkhand बंद के तहत साहेबगंज में भी बंद रहने का आह्वान किया है। इसका जिक्र साहेबगंज महाविद्यालय छात्र संघ के नायक मनोहर टुडू की ओर से जारी पत्र में है। पत्र में कहा गया है कि सुबह के छः से शाम चार बजे तक साहेबगंज बंद रहेगा। इस दौरान एम्बुलेंस सेवा, मेडिकल स्टोर, गैस गोदाम, पेट्रोल एवं डीजल की बिक्री, बारात पार्टी, दूध बिक्री को बंद से अलग रखा गया है। नॉन बैंकिंग कंपनियों ने जिन्हें ठगा लौटाया जाएगा उसका पैसा। गरीबों की गड्ढी कमाई लेकर चपत हुई नॉन बैंकिंग कंपनियां से वसूले गए पैसों की पीड़ितों को वापस किया जाएगा। नॉन बैंकिंग अभिकर्ता एवं निवेश सुरक्षा समिति के प्रेसिडेंट जावेद अख्तर के द्वारा Jharkhand हाईकोर्ट में दायर जनहित याचिका की सुनवाई के दौरान राज्य सरकार की ओर से अदालत को जानकारी दी गई। बताया गया है कि राज्य सरकार ने ऐसे लोगों को पैसा वापसी के लिए एक कमेटी का गठन करने का फैसला किया है। सरकार ने अदालत को बताया है कि एक सप्ताह में कमेटी का गठन कर लिया जाएगा। उसके बाद कमेटी के द्वारा उन्हें चिन्हित कर पैसा वापस किया जाएगा। बता दें, Jharkhand हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्र और जस्टिस आनंद सेन की अदालत में इस मामले पर मंगलवार को सुनवाई हुई है। अपनी शादी रुकवाने थाने पहुंची नाबालिग। कम उम्र में शादी को लेकर अब ग्रामीण क्षेत्र की लड़कियां जागरूक हैं और साहस दिखाकर दूसरे के लिए प्रेरणा बनने का काम कर रही हैं। बता दें, Ranchi के बुढ़मू प्रखंड के ठाकुर गांव थाना क्षेत्र की एक लड़की अपनी शादी रुकवाने के लिए स्वजनों के खिलाफ ठाकुर गांव थाने पहुंच गई। उसकी बात सुनकर ठाकुर गांव थाना प्रभारी कृष्ण कुमार तथा पुलिस निरीक्षक जुगनू महथा ने तत्काल लड़की के स्वजनों को थाने बुलाया और कानूनी कार्रवाई का भय दिखाकर समझा बुझाकर शादी रुकवाई। स्वजनों ने बालिग होने तक शादी रोकवाने की बात कही है। जानकारी के अनुसार ठाकुर गांव थाना क्षेत्र के भाट बोड़िया गांव के राजेश महतो की नाबालिग पुत्री पायल कुमारी चौदह वर्षीय की शादी रामगढ़ जिले के पतरातू थाना क्षेत्र में तय हुई थी। सांसद संजय सेठ ने की नियोजन नीति पर प्रदर्शन कर युवाओं पर लाठीचार्ज की निंदा। Jharkhand के Ranchi से सांसद संजय सेठ ने नियोजन नीति को लेकर प्रदर्शन कर रहे युवाओं पर हुई लाठीचार्ज की जमकर आलोचना की है। उन्होंने कहा है कि हेमंत सोरेन की यूपीए सरकार के द्वारा किए गए लाठीचार्ज इस सरकार के ताबूत की अंतिम कील साबित होगी। बता दें, Jharkhand की यूपीए सरकार बर्बरता और हिंसा पर उतर आई है। यह सरकार लोकतंत्र की हत्या कर रही है। इंसाफ और न्याय मांग रहे लोगों पर लाठियां बरसा रही है। भ्रष्टाचार और अराजकता के सारे रिकॉर्ड तोड़ने वाली इस सरकार का रिकॉर्ड राज्य की जनता तोड़ेगी। सांसद ने कहा है कि यह सरकार नौकरी और नियोजन नीति जैसे मुद्दे पर युवाओं के कंधे पर चढ़कर आई है। जनता को बरगला कर वोट लिया और जब उन वोटों की कीमत के बदले जनता को लाठीचार्ज का तोहफा दे रहे हैं। सांसद ने कहा है कि यह सरकार लोकतंत्र की हत्या कर रही है।
खाद्य आपूर्ति विभाग के तीन सौ इक्यानवे रिक्त पदों पर होगी बहाली। खाद्य आपूर्ति विभाग में क्षेत्रीय स्तर पदाधिकारियों और कर्मचारियों के रिक्त पड़े तीन सौ इक्यानवे पदों पर नियुक्ति का रास्ता साफ हो गया है। विभाग ने रिक्त पदों को भरने के लिए Jharkhand राज्य आपूर्ति नियमावली दो हज़ार तेईस तैयार कर ली है। इसे सरकार की मंजूरी मिल गई है। अब विभाग की ओर से जेपीएससी और जेएसएससी को नियुक्ति के लिए अधियाचना भेजी जाएगी। बता दें, खाद्य आपूर्ति विभाग में क्षेत्रीय स्तर पर चार सौ पैंतीस पद सृजित हैं। इनमें से चौवालीस अधिकारी व कर्मचारी ही कार्यरत हैं। लगभग नब्बे प्रतिशत पद रिक्त हैं। अब प्रखंड आपूर्ति पदाधिकारी के दो सौ साठ पदों में दो सौ बावन पद खाली पड़े हुए हैं। राज्य में सिर्फ आठ प्रखंड आपूर्ति पदाधिकारी ही कार्यरत हैं। Jharkhand में अप्रैल में ही मई महीने जैसे गर्मी। Jharkhand में अप्रैल महीने में ही गर्म हवा के थपेड़े ने लोगों का जीना मुहाल कर रखा है। मौसम विभाग ने अगले दो दिनों में अधिकतम तापमान में और दो से तीन डिग्री सेल्सियस वृद्धि की संभावना जताई है। खासकर पलामू, कोल्हान और संथाल परगना के इलाके में हीट वेव चलने से परेशानी हो सकती है। बता दें, राज्य के कई जिलों का पारा चालीस डिग्री सेल्सियस के पार हो गया है, जबकि बाकी जिलों का तापमान चालीस के करीब ही है। छात्रों ने कहा, सरकार झारखंडी कौन है को परिभाषित करे। मोराबादी मैदान में मोतीलाल महतो व अन्य छात्रों ने कहा है कि यदि सरकार सही से स्थानीय नीति नियोजन नीति बना लेती और सही से वैकेंसी निकालती तो हमें आंदोलन करने की जरूरत ही नहीं थी। यह साठ चालीस की नीति स्थानीय नीति से ही जुड़ी है, इसलिए सबसे पहले सरकार परिभाषित करे कि झारखंडी कौन है। जब परिभाषित हो जाए तब नियोजन नीति बनाए। नियोजन नीति इस तरह बनाए कि इसमें नब्बे हमारे युवाओं के लिए और दस बाहर के युवाओं के लिए जगह हो। अफसर के जो पद हैं उनमें पचहत्तर से अस्सी प्रतिशत हमारे लिए और बाकी बाहर के लिए लोगों के लिए रखे। साठ चालीस जैसी नियोजन नीति पूरे भारत में कहीं नहीं है। Jharkhand एकमात्र ऐसा राज्य है जो बाबा जी का ढाबा बना हुआ है, जहां सौ में से चालीस सीटें बाहर के लोगों को दी जाती है। सरकार यदि हमारे पक्ष में बैरियर नहीं लगाती है तो हमारी नौकरियां बाहरी के हाथों में चली जाएगी। धन्यवाद।